class 9th science में हम पढ़ते हैं जीवों का वर्गीकरण। चैप्टर 7 जीवों में विविधता, diversity in living organisms के अंतर्गत हम देखेंगे जीवों का वर्गीकरण, the classification of life forms. और आज हम बात करेंगे मोनेरा के ऊपर। जीवों का वर्गीकरण। वर्गीकरण जीवों की विविधता को स्पष्ट करने में सहायक होता है, क्योंकि इस पृथ्वी पर अगर हम देखें तो हमारे आसपास अगर हम असीमित विविधता जो है इसका अध्ययन करने लगें तो हमारा जीवन छोटा पड़ जाएगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, जीवों को वर्गीकरण उनका आवश्यक होता है। और विटेकर ने जीवों को पांच जगत में वर्गीकृत किया। और जीवों को वर्गीकृत करने का जो बेसिकली आधार होता है वो होता है कि उनकी कोशिकीय संरचना कैसी है, वो प्रोकैरियोटी है या यूकैरियोटी है। दूसरा आधार हो सकता है कि उस जीव का शरीर कैसा है, एक कोशिक है या बहुकोशिक है। और हम जानते हैं कि बहुकोशिक जीवों की संरचना जटिल होती है और उनमें कोशिका भित्ति उपस्थित है या उनमें स्वपोषण की क्षमता है या नहीं है, इस आधार पर हम जीवों का वर्गीकरण करते हैं। और आज हम किसको पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे मोनेरा को। तो जो प्रोकैरियोटिक हैं या यूकैरियोटिक हैं, अब अगर वो यूकैरियोटिक हैं तो वो एक कोशिक और बहुकोशिक हो सकते हैं, और इस पर हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। प्रोकैरियोटिक में अगर हम एक कोशिक पर बात करेंगे तो स्टार्ट हम करेंगे किससे? मोनेरा से करेंगे। तो याद रखिएगा कि जो मोनेरा के बारे में दो महत्वपूर्ण बात हमने कही है कि वो प्रोकैरियोटिक है और एक कोशिक है। तो चलिए मोनेरा से ही हम शुरुआत करते हैं। मोनेरा के बारे में एक महत्वपूर्ण बात तो हमने जान ली कि ये सभी क्या हैं, प्रोकैरियोट होते हैं। अब प्रोकैरियोटी होते हैं, इसका मतलब क्या है कि ये इनके पास इनका कोई आ, ये कहें कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता है और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी नहीं होगी। तो फिर ये आ, जब वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है तो क्या इनका डीएनए वगैरह कहीं ऐसे ही छितरा बिखरा पड़ा रहता होगा? एक्चुअली क्या हुआ है कि सभी जो बैक्टीरिया हैं, शॉर्ट में हम कहेंगे सभी बैक्टीरिया वो मोनेरा वर्ग के अंतर्गत आते हैं। तो बैक्टीरिया के अंदर वो रीजन जहाँ पर डीएनए कलेक्टिवली प्रेजेंट होता है उसे न्यूक्लियोइड कहते हैं। और वो एक्चुअली उसमें डीएनए अमाउंट पैकेज्ड होता है। तो ये आप कह सकते हैं कि इनके बारे में कि ये इनके पास वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं है, लेकिन फिर भी इनका डीएनए जो है वो एक रीजन में होता है। तो ये मोनेरा है और मोनेरा के बारे में हम कह सकते हैं कि ये बहुकोशिक नहीं होते हैं। मतलब एक तो ये है कि प्रोकैरियोटिक, प्रोकैरियोटी हैं, प्रोकैरियोटी होने के बाद में बहुकोशिक भी नहीं है, मतलब क्या है फिर इनके शरीर एक कोशिक है और इनमें संगठित केंद्रक और कोशिकांग भी नहीं होते हैं। तो एक तो ये बहुकोशिक नहीं होते, संगठित केंद्रक और कोशिकांग नहीं होते, तो फिर ऐसे में क्या है कि यहाँ सवाल आता है कि फिर इनमें पाई जाने वाली जो विविधता है वो किन गुणों के ऊपर निर्भर करती है। डेफिनेटली वो गुण कुछ अलग ही प्रकार के होते होंगे या डिफरेंट होंगे। तो इनमें जो पाई जाने वाली विविधता है वो अन्य लक्षणों पर निर्भर करती है। और महत्वपूर्ण बात करें तो इनमें कुछ में कोशिका भित्ति पाई जाती है और कुछ में नहीं पाई जाती है। तो ये भी एक बात हो गई कि इनमें कुछ में कोशिका भित्ति पाई जाती है, कुछ में नहीं पाई जाती है। तो ऐसा तो बहुत सारे बहुकोशिक जीवों में भी होता है कि कोशिका भित्ति कुछ में होती है, नहीं भी होती है। तो एक्चुअल क्या है कि कोशिका भित्ति के होने या न होने के कारण मोने मोनेरा वर्ग के जो जीव हैं उनकी शारीरिक संरचना में जो परिवर्तन होते हैं वो तुलनात्मक रूप से जो बहुकोशिक जीव हैं उनमें कोशिका भित्ति के होने या न होने के कारण जो परिवर्तन होते हैं उन परिवर्तनों से ये भिन्न है। इसलिए क्या होता है कि वो बहुकोशिक जीवों में अगर कोशिका भित्ति है या नहीं भी नहीं भी है तो जो चेंजेस होते हैं वो चेंजेस आपके मोनेरा वर्ग में जो चेंजेस हैं उनसे अलग होते हैं अगर आप तुलना करते हैं तो। चलिए और आगे बढ़ते हैं। तो पोषण के स्तर पर ये स्वपोषी अथवा विषमपोषी दोनों हो सकते हैं। मतलब मोनेरा जो है वो पोषण के स्तर पर स्वपोषी और विषमपोषी दोनों हो सकते हैं। एक्चुअली ये बहुत ज़्यादा जगह पर मिलने वाले होते हैं। अभी बैक्टीरिया की बात करें तो अगर आप मुट्ठी पर रेत को उठाते हैं तो उसमें बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं। तो ये पोषण के स्तर पर क्या होते हैं, स्वपोषी और विषमपोषी होते हैं। एक्चुअली जो बैक्टीरिया होते हैं वो वाइडली अगर देखा जाए, मेजोरिटी में अगर देखें तो वो विषमपोषी होते हैं, है ना। तो ये मेजोरिटी में विषमपोषी होते हैं बैक्टीरिया, लेकिन वो स्वपोषी भी होते हैं। पोषण के स्तर पर जो मोनेरा वर्ग में स्वपोषी भी होते हैं। जैसे कि ये आपका, इसको अगर अपन देखें तो ये नील हरित शैवाल वास्तव में क्या है, ये ये बैक्टीरिया है। कौन सा बैक्टीरिया है? साइनो बैक्टीरिया जिसको हम कहते हैं। तो ये इनके पास इनका क्लोरोफिल होता है, तो फिर ये स्वपोषी हुए। या यहाँ अगर अपन देखें एनाबिना को, तो ये केमोसिंथेटिक होते हैं, मतलब केमिकली अपना फूड बनाते हैं, तो ये भी स्वपोषी हुई है ना। लेकिन मेजोरिटी में ये क्या होते हैं, विषमपोषी होते हैं। आपको पता है एनाबिना ये जो है होते हैं, ये नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए जिम्मेदार है। तो ये इस तरह के जो आ, हम बात कर रहे हैं बैक्टीरियाज वगैरह की, तो पोषण के स्तर पर हम कह सकते हैं कि ये स्वपोषी और विषमपोषी दोनों हो सकते हैं। तो ये मोनेरा वर्ग के खास तरह के कुछ लक्षण होते हैं जिनको कक्षा नवी के विद्यार्थी इतना इतना ध्यान रख लें तो पर्याप्त होगा। धन्यवाद।